कि साध्य और साधन तत्व क्या है। साध्य तत्व भगवान प्रेम प्राप्ति, साधना अर्थात साधन तत्व श्री हरि के नाम। अभी इसको तीन रूप में हम जानेंगे, जैसा कि संबंध, अभिधेय और प्रयोजन। संबंध मतलब जीव और ईश्वर के साथ क्या संबंध है, जीव माया के साथ क्या संबंध है, ये सारे तत्व को जानने के नाम है संबंध। संबंध जाने बिना अर्थात कृष्ण के साथ हमारा क्या रिलेशनशिप है, क्या संबंध है, इस संसार से हमारा क्या संबंध है, ये अगर नहीं जानेंगे तो आप अभिधेय अर्थात साधना भक्ति योग कैसा प्रारंभ करेंगे। तो श्री कृष्ण सर्वशक्तिमान है, वो हरि है, परभूमि उन परभूमि उनके रहने के स्थान है, वो श्याम सुंदर है, सर्वशक्ति संपन्न है और समस्त रस के खजाना है। अनंत अनंत जीव उनके अंश मात्र है, स्फुलिंग मात्र है। नित्य और बद्ध दो प्रकार के जीव पाए जाते हैं, नित्य मुक्त जीव और नित्य बद्ध जीव। बहिर्मुख जीवों को कृष्ण के माया मायामय जीव कहा जाता है, जैसे कि मायावाद। और जो सन्मुख जीव, जो भक्तगण है, वो माया मुक्त जीव कहलाता है। जीव और श्री कृष्ण नाम इस संसार में दोनों ही चिन्मय वस्तु है, बाकी सब जड़ीय वस्तु। जड़ीय का मतलब है ये भगवान से भिन्न भी है, भगवान से अभिन्न भी है। कभी कभी जीव को भी भगवान से भिन्न और अभिन्न दोनों ही माना जाता है। इसलिए गौरांग महाप्रभु के जो तत्व विचार है वो कहते हैं, गौरांग महाप्रभु अर्थात स्वयं भगवान श्री कृष्ण बोलते हैं कि अचिंत भेदा भेद तत्व है। जैसा कि महापुरुषों ने जीव को कभी कभी द्वैतवाद, अद्वैतवाद, विशिष्ट अद्वैतवाद, ये सब बाद में जो विभाजित किया तत्व को, शंकराचार्य अद्वैतवाद को स्वीकार किया, अर्थात जीव और ब्रह्म में किसी प्रकार का अंतर नहीं है। माधवाचार्य विशिष्ट अद्वैतवाद का प्रचार किया, शुद्धाद्वैतवाद का प्रचार किया। एकमात्र महापुरुष शंकराचार्य ही जीव को अद्वैत अर्थात जीव और ब्रह्म में किसी प्रकार का अंतर नहीं, ये बात का प्रचार किया। और बाकी जो माधवाचार्य, निम्बार्काचार्य और विष्णु स्वामी, रामानुचार्य, ये सब जो है द्वैतवाद को माना है, स्वीकार किया है। इन दो तत्व को लेके ही बहुत लड़ाई होता है, वाक्य का, शब्द का लड़ाई।
द्वैत और अद्वैत, इसमें हम नहीं जाना चाहते हैं। तो जीव के साथ जो प्रभु के संबंध अर्थात प्रभु श्री कृष्ण है, इसको भली भांति जानना, ये तत्व को जानना, ये तत्व को जानने के बाद परमेश्वर भगवान श्री कृष्ण की आराधना करना, उसके नाम ही अभिधेय तत्व है। अगर आपके पास आपसे आपसे आपको संबंध ज्ञान ही नहीं है कि ब्रह्म कौन है, श्री कृष्ण कौन है, श्री कृष्ण में कितना शक्ति है, श्री कृष्ण कैसा है देखने में, उस वो श्याम सुंदर क्या कहाँ रहते हैं, ये सब तत्वों को जाने बिना आप कैसा उनकी आराधना कर सकते हैं। तो यहाँ पे वर्णन किया गया श्री कृष्ण श्याम सुंदर है, श्री कृष्ण रसिक शेखर है, रसतमः है, वो परब्रह्म में निवास करते हैं, जीव उनके अनंत जीव उनके अंश विशेष है। जीव दो प्रकार है, एक बहिर्मुख अर्थात मायावाद जीव, एक अंतर्मुख अर्थात कृष्ण भक्त जीव। जड़ जगत भग और जीव भगवान की अचिंत भेदाभेद तत्व है, अर्थात भगवान से ही उत्पन्न हुई है भेदाभेद, अर्थात भगवान ही है और भगवान से भिन्न भी है। ये दो ही तत्व है वर्णन किया गया। गौरांग महाप्रभु दोनों के बीच में अचिंत्य भेदाभेद तत्व, अर्थात ये तत्व हमारे चिंता के बाहर है, इसमें हम ज़्यादा <clears throat> दिमाग लगाने का कोई ज़रूरत नहीं है। जीव भगवान के अंश है, अंश के काम पूर्ण का सेवा करना, अर्थात दास का काम प्रभु का सेवा करना, पुत्र का काम पिता का सेवा करना। तो इसीलिए हम हमें परम पिता भगवान श्री कृष्ण की आराधना करना चाहिए। वो आराधना किस प्रकार करना चाहिए? हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। वैसा तो नौ प्रकार का विधि भक्ति दिया गया है। श्रवणम, कीर्तनम, विष्णु स्मरणम, पाद सेवनम, अर्चनम, वंदनम, दास्य, सखम आत्मनिवेदनम। ये नौ प्रकार का विधि भक्ति में किसी प्रकार का भक्ति आप कर सकते हैं, श्रवण कर सकते हैं, कीर्तन कर सकते हैं। उनमें सर्वश्रेष्ठ जो भक्ति योग है वो भगवान नाम कीर्तन है। मायावादी जिस प्रकार ब्रह्म और जीव को ऐक्य मानते हैं, ये एक भ्रमित ज्ञान है, एक असंपूर्ण तत्व है, जिसके जिससे जीव को अपने सत्ता को ही खोना पड़ता है। ये बहुत बड़ा आत्मघात ज्ञान है, इसमें जीव को नहीं जाना चाहिए। जीवों को हमेशा अपने तत्व को बना करके और परमेश्वर प्रभु श्री कृष्ण की सेवा करना चाहिए। ब्रह्म की अचिंत शक्ति को शिक्षा देना ही श्रुतियों के काम है। श्रुति भगवान श्री कृष्ण के दासियां हैं। श्रुति ब्रह्म अर्थात श्री कृष्ण को, श्री कृष्ण के महत्व महत्व शक्ति को संसार में प्रचार करते हैं। उस महत्व को अगर जीव के साथ हम एकाकार कर देंगे तो वो ब्रह्म के चरणों में अर्थात श्री कृष्ण के चरणों में विष विषम अपराध, ये बहुत बड़ा अपराध है। ऐसा नहीं करना चाहिए। जीव और ब्रह्म हमेशा भिन्न रहा है, जीव अलग है, ब्रह्म अलग है, इसको हमेशा मानना चाहिए। उपनिषद में वर्णन है, शास्त्र का बहुत विभाजन हुई, बहुत प्रकार का तर्क वितर्क वितंडा आए हैं। जैमिनी जी, कपिल जी, कनाद आदि जो बड़े बड़े ऋषियों ने शास्त्र अभिधेय तत्व को बिल्कुल बिगाड़ दिया है। तो उन सब का, उन सबों के विचारों में हमें नहीं फंसना चाहिए। हमें सरल भाव से भक्ति योग का पालन करना चाहिए। जैमिनी आदि ऋषियों ने शास्त्र के जो गंभीर अर्थ को जगत में प्रचार नहीं कर पाया, जैसे कि प्रच्छन्न बौद्ध मत ही प्रचार किया शंकराचार्य ने, और बुद्ध भगवान भी बिल्कुल वेद के खिलाफ ये बात किया है। तो भगवान बुद्ध ने जो काम किया है उस उसको थोड़ा बहुत घुमा फिरा करके शंकराचार्य महापुरुष ने जो काम किया है उसी प्रकार उसी लाइन का ही काम है कि भगवान और जीव में अंतर ही नहीं रखा है, तो वो भी एक प्रकार के गलत है। जीव के अपने सत्ता अलग है और ब्रह्म के अपना सत्ता अलग है। ब्रह्म से ही जीव उत्पन्न होते हैं, ब्रह्म जीव कभी ब्रह्म नहीं बन सकते हैं। ये संपूर्ण रूप से सत्य बात है। शास्त्र वेद वेदांत उपनिषद वही कहते हैं। ये अष्टावक्र, दत्तात्रेय, गोविंद, गौरपाद, शंकर और शंकरानुगत जितना सारे महापुरुष हुई हैं ये सब मायावाद गुरु हैं, अर्थात मायावाद तत्व के ही पोषण किया है। इसलिए कलिकाल के जीवों को उद्धार करने के लिए गौरांग महाप्रभु एकदम सादा मार्ग दिया है जो सब कोई कर सकते हैं। और भक्ति योग जो है वो अभिधेय तत्व जो है ये भगवान के नाम कीर्तन करना, हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। शास्त्र में जितना सारे विधि और निषेध है, दो विधि निषेध के अनुगत में रहते हैं। एक है हमेशा कृष्ण के स्मरण करे और दूसरा कभी हम कृष्ण को ना भूले। इसीलिए इतना सारे विधि निषेध हमारे लिए शास्त्र बतलाया है, ताकि हम किसी भी रूप में हमेशा कृष्ण का स्मरण करते रहे और किसी भी कारण हम कभी भी कृष्ण को ना भूले। इसीलिए बोलते हैं ये करो, ये करो, वो करो, सुबह उठो, सात्विक आहार करो, पाठ प्रवचन करो, कृष्ण नाम जपो, ये सब इसीलिए है कि हमेशा हम निरंतर कृष्ण के स्मरण में रह सके। और ये मत करो वो मत करो, इसीलिए कि हम कभी कृष्ण को ना भूले। अर्थात दो विधि निषेध के ही अनुगत में सारे विधि निषेध रहते हैं। उन महापुरुषों के लिए कोई विधि निषेध नहीं है। जो महापुरुष निरंतर निरंतर कृष्ण के स्मरण में रहते हैं, उनके लिए सारे विधि निषेध व्यर्थ है, क्योंकि वो संपूर्ण विधि निषेध के ऊपर है। क्योंकि विधि निषेध इसीलिए पालन किया जाता है कि हम हमेशा कृष्ण के स्मरण में रहे। जो महापुरुष हमेशा कृष्ण के स्मरण में रह ही रहा है, उनके लिए किसी प्रकार का और नया विधि निषेध का किसी प्रकार का जरूरत नहीं है। तो हमें अभी संबंध ज्ञान प्राप्त हो गया, अभिधेय ज्ञान प्राप्त हो गया, और प्रयोजन तत्व तो आपको प्राप्त है ही। प्रयोजन तत्व जो है वो कृष्ण प्रेम प्राप्त प्राप्ति प्राप्ति कृष्ण प्रेम प्राप्त करना, और अभिधेय तत्व जो भजनांग है, साधनांग है, जो भक्ति योग है, उसको अभिधेय तत्व कहते हैं। और संबंध जो है श्री कृष्ण के साथ जीव का संबंध, ये संबंध ज्ञान है। ये सब तत्व को जानते हुए जब भजन करेंगे तो अविलंब, अविलंब मतलब बहुत जल्द।